अरे दोस्तों welcome back to my channel. तो आज हम लोग देखने वाले KPIT Tech के बारे में। यहाँ पे कल मैंने डिस्कस कराया था स्टॉक के बारे में। अगर आपको पता हो कल की अगर आपने वीडियोस देखे हो तो हम लोग थोड़ा सा इस पर देख लेते हैं। वीडियोस पे ज़्यादा लोगों ने देखा नहीं, बट फिर भी मैं बताया था यहाँ पे। कल मैंने इस वीडियो में बताया था कि एक अच्छा खासा डाउनफॉल आएगा और मैंने ये भी बताया था कि यहाँ पे जो ये वाला सपोर्ट है, जो हमारा
दोस्तों welcome back to my channel. तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि।
देखो हम लोग सबसे पहले दिखाते हैं KPIT Tech का कहाँ पे है। तो यहाँ पे हम लोग बजाज फाइनेंस फिनसर्व के बारे में बताया था कल। KPIT Tech देखो कल हमने बताया था कि ये वाला जो सपोर्ट है यहाँ पे एक अच्छा खासा सपोर्ट ले सकता है। तो अगर आपको दिख रहा हो तो यहाँ पे कल की वीडियो ही है। और यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो, यहाँ पे हमने डिस्कस कराया था कि यहाँ पे जो हमारा क्या कहते हैं, हमारी जो ट्रेंड लाइन है या फिर इसको टू हंड्रेड एम ए बोल सकते हैं, टू हंड्रेड एम ए जो है उसके पास एक अच्छा खासा सपोर्ट बनने की कोशिश है। तो वही सेम चीज़ हुई है, सेम पैटर्न्स बने हैं। यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो टू हंड्रेड एम ए से थोड़ा सा नीचे गया बट यहीं से एक अच्छा खासा रिवर्सल आया है। तो हाँ, इसलिए मैं बोलता हूँ कि वीडियोस रेगुलरली देखा करो, तभी आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस मैं कैसे कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए हम लोग अगर थोड़े फंडामेंटल फंडामेंटल पे फोकस करें तो यहाँ पे अगर शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा व्यूज़ देखें, शॉर्ट टर्म में तो काफ़ी बेरिश हो रखा है स्टॉक। अगर आपको यहाँ पे दिख रहा हो, अगर हम लोग यहाँ पे यहाँ पे अगर ड्रॉ करें तो यहाँ पे रिसेंटली एक ब्रेकडाउन हुआ है। ब्रेकडाउन इन द सेंस कि यहाँ पे शॉर्ट टर्म में स्टॉक थोड़ा सा 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में स्टॉक ने एक बेरिश मोमेंटम दिखाया। इसका मतलब कि जब कभी 50 एम ए ऊपर से नीचे की तरफ टू हंड्रेड एम ए को कट ऑफ करता है, जैसे यहाँ पे दिख रहा हूँ 50 एम ए ने ऊपर से नीचे से की तरफ टू हंड्रेड एम ए को कट ऑफ किया, तो इसके कारण अच्छा खासा डाउनफॉल आया। तो उसी के कारण एक स्टॉक ने एक अच्छा खासा डाउनवर्ड ट्रेंड लिया है। बाकी अगर यहाँ पे एक चीज़ देखने को मिल रही हो तो यहाँ पे एक अच्छा खासा रेक्टेंगुलर ट्रायंगुलर ब्रेकआउट भी हुआ है। ये वाला जो ब्रेकआउट था ट्रायंगुलर ब्रेकआउट था, डाउन साइड में हुआ है। तो यहाँ पे चांसेस हैं कि एक अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम आ जाएगा, बस उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा। क्योंकि अगर आपको यहाँ पे दिख रहा हो तो हमारा मैं डिस्कस कराया था अपने वीडियोस में कि ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर आ गया था, मतलब कि हर बार यहाँ पे टच करता है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा हो तो हमारी ट्रेंड लाइन को बार बार टच कर रहा है। अराउंड ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई से ट्रेंड लाइन फॉलो हो रही है, तो वहाँ से लेकर हमने जब कभी भी ऊपर टच करता है तो हमने बोला कि नीचे एक बार एक करेक्शन आता ही है, तो वही चीज़ हुआ। तो हमारे लेवल से अराउंड अराउंड करेक्शन अगर देखो तो अराउंड फाइव परसेंट करेक्शन हो गया था। एक्सपेक्टेड था ये करेक्शन, हमने कल एक्सपेक्ट कर लिया था। इसके अलावा अगर हम थोड़े फंडामेंटल से फोकस करें स्टॉक के, तो फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इसके। इसके रेवेन्यूज़ पे देखें तो रेवेन्यूज़ काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, प्रॉफिट ग्रोथ जो है काफ़ी एग्रेसिव है। यहाँ पे अगर ईयरली बेस पे देखें तो ईयरली बेस पे कंपनी में ग्रोथ ही ग्रोथ है। तो 2021 में ग्रोथ नहीं था क्योंकि कोविड आ गया था। और यहाँ पे रेवेन्यूज़ पे देखें तो revenues year on year increase कर रहे हैं, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट्स पे देखें तो प्रॉफिट्स भी इंक्रीजिंग में है। क्वार्टरली देखें तो क्वार्टरली देख लेते तो क्वार्टरली देखें, क्वार्टरली भी इंक्रीज कर रहे हैं। तो ये one of the some stocks है जिसमें क्वार्टरली रिजल्ट्स भी अच्छे इतने स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है। मैं पर्सनली invest, इसमें इन्वेस्टेड हूँ, वो भी मैं दिखाऊंगा होल्डिंग्स अपनी। तो यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो तो अराउंड अराउंड इसमें आ, मार्च 2022 में।
अगर हम लोग देखें तो ऐसा कुछ सीन था। और यहाँ पे एफ आई की होल्डिंग्स डिक्रीज हो गई और म्यूचुअल फंड ने अपनी इंक्रीज अपनी होल्डिंग्स को सेम ही रखा है। और यहाँ पे रिटेल अगर प्रमोटर्स की होल्डिंग्स को देखो तो सेम ही है, और यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स जो हैं उन्होंने अपनी होल्डिंग्स को इसमें इंक्रीज कर लिया है because of the fundamentals good. अगर फंडामेंटल्स स्ट्रांग होते हैं तो यहाँ पे एक अच्छा इन्वेस्टमेंट पैटर्न बनता है स्टॉक्स में यूजुअली, ठीक है। ये आज थ्री पॉइंट थ्री परसेंट का एक डाउनफॉल है, मैं भी इसको होल्ड कर रहा हूँ। 22 स्टॉक्स मेरे पास भी हैं। ये मेरी होल्डिंग जो है ये छोट कम होल्डिंग्स है, मैं जो मेन पोर्टफोलियो है उसमें मेरे पास और भी बहुत सारे स्टॉक्स हैं। यहाँ पे अगर आपको दिख रहा था मैं काफ़ी दिनों से इसको बाय कर रहा हूँ। यहाँ पे अराउंड 500 के लेवल से मैं इसको बाय करा बाय कर रहा हूँ। यहाँ पे 400 के लेवल पे, 497 पे ही मैंने बाय करा है और अभी स्टॉक 548 पे है। तो मेरा जो एवरेज प्राइस है फोर फाइव थर्टी फाइव पे, तो इसलिए बोलता हूँ हर टाइम बाइंग्स करती रहनी चाहिए जब कहीं भी स्टॉक नीचे है। तो अभी पर्सनली मैं थोड़ा सा वेट कर रहा हूँ, अभी तो है नहीं फंड्स, तो अभी बाइंग का अपॉर्चुनिटी तो मिलेगी तब भी नहीं कर पाऊँगा, तो अभी थोड़ा सा अप ट्रेंड का वेट करूँगा मैं, ठीक है। तो this is all about KPIT Tech. If you like this video do subscribe to my channel and like this video. Thank you.